हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखेंगे printer सेटिंग के बारे में कि Tally Prime में हमें printer की सेटिंग कैसे करनी है और किस सेटिंग से क्या इफेक्ट होगा। तो दोस्तों अगर आपको भी Sale Invoice प्रोफेशनल तरीके से निकालना है तो उसके लिए आपको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। और दोस्तों अगर आपका इस वीडियो को लेके कोई सवाल है या आप कोई एडवाइस देना चाहते हैं तो उसके लिए मेरे को आप कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो में आगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे एक Sale Invoice यहाँ पे ओपन करा हुआ है। इसका अब हम प्रिंट लेंगे और प्रिंट लेने से पहले उसकी सारी सेटिंग करेंगे कि हमें क्या-क्या सेटिंग करनी है। और दोस्तों एक चीज़ और बता देता हूँ कि एक जगह से सेटिंग नहीं, टैली में दो जगह printer की सेटिंग होती है। वो कहाँ कहाँ होती है वो दोनों जगह आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों पहले हम एक सेटिंग के बारे में सीख लेते हैं, उसके बाद हम दूसरी सेटिंग के बारे में सीखेंगे। तो सबसे पहले हम यहीं पे रहते हुए कंट्रोल पी प्रेस करेंगे प्रिंट के लिए और आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखेंगे, कॉन्फ़िगरेशन, प्रीव्यू और प्रिंट। तो कॉन्फ़िगर पे आप चले जाना। कॉन्फ़िगर पे जाने के बाद आपको यहाँ पे शो मोर का ऑप्शन दिखेगा, इसको आप एंटर कर लेना। तो सबसे पहले वाउचर डिटेल्स की सेटिंग आपको दिखेगी। तो अगर आप यूज सिंपल फॉर्मेट को यस करते हो और इसका प्रीव्यू जब देखते हो तो आपका इनवॉइस कुछ इस तरह से दिखेगा, यानी कि आप देख सकते हैं सिंपल फॉर्मेट में आपको कैसा इनवॉइस दिख रहा है। और अगर इस ऑप्शन को यस ना करके हम नो ही रहने देते हैं और फिर हम प्रीव्यू देखते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से दिखेगा। तो आपको अगर वो सिंपल फॉर्मेट में अच्छा लग रहा है तो आप वो चूज कर सकते हैं, अगर ये वाला फॉर्मेट अच्छा लग रहा है तो आप इस तरह से चूज कर सकते हैं। तो ये तो हो गई पहली सेटिंग। उसके बाद आप कॉन्फ़िगर पे चले जाते हैं। उसके बाद show customer seal and signature, अगर आप इसको यस करते हैं तो मैं दिखा देता हूँ इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा। प्रीव्यू पे चले जाते हैं। उसके बाद आप देखेंगे, जूम करके देखते हैं, सबसे नीचे आपको कस्टमर सील एंड सिग्नेचर का ऑप्शन यहाँ पे इनेबल हो जाएगा। तो ये रिसीविंग के लिए होता है बेसिकली, तो आप इसको यूज कर सकते हैं। हम फिर से बैक चले जाते हैं और थर्ड ऑप्शन है इसका शो सीरियल नंबर। अगर हम इसको भी यस करते हैं तो मैं आपको दिखा देता हूँ सीरियल नंबर का क्या इफेक्ट पड़ेगा। जूम जैसे ही करेंगे यहाँ पे आपको सीरियल नंबर दिख रहा होगा, तो ये सीरियल नंबर का ऑप्शन यहाँ पे इनेबल हो जाएगा। अभी आपने एक आइटम यहाँ पे डाली है तो नंबर वन दिखा रहा है। अगर आप यहाँ पे दूसरी आइटम डालेंगे तो दो, तीन, चार ऐसे करके सीरियल नंबर बढ़ते चले जाएंगे। तो इस सीरियल नंबर से ये इफेक्ट पड़ेगा। अगर आप इसको इनेबल करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद आपको फिर से शो क्वांटिटी ऑप्शन पे चले जाना है। तो शो क्वांटिटी ऑप्शन यस है ऑलरेडी, यानी कि इससे सीधा सीधा क्वांटिटी दिखेगी। फिर भी मैं एक बार आपको प्रीव्यू करके दिखा देता हूँ। इससे ये वाली क्वांटिटी का ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ये वाला ऑप्शन दिखेगा। इसके बाद हम फिर से बैक चले जाते हैं कॉन्फ़िगरेशन पे। उसके नीचे देखेंगे show quantity with alternate unit. तो इसको जब आप यस करते हैं और show alternate unit in separate column, अगर इसको भी यस करते हैं तो आपको इफेक्ट दिखा देता हूँ क्या होगा। प्रीव्यू कर लेते हैं। देखो अभी यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं आया है, क्योंकि इसका मतलब ये है क्योंकि हमने कोई भी ऑल्टरनेट क्वांटिटी यहाँ पे चूज नहीं करी है। हमने हेडफोन के आइटम जब क्रिएट करा था तो वहाँ पे कोई भी ऑल्टरनेट क्वांटिटी चूज नहीं की थी। अगर आपको नहीं पता है कि ऑल्टरनेट क्वांटिटी कहाँ से चूज करते हैं तो आप मेरे को कमेंट कर देना, मैं आपको वहाँ पे उसके लिए अलग से एक वीडियो बना दूंगा। तो इस वीडियो में मैं वो नहीं बता सकता क्योंकि ये काफ़ी लेंथी हो जाएगी वीडियो। तो दोस्तों उसके बाद आता है show actual quantity. Show actual quantity का ऑप्शन मैं आपको यस करके दिखा देता हूँ, उसका इफेक्ट क्या होगा। उसके बाद हम प्रीव्यू करते हैं तो शो एक्चुअल क्वांटिटी को आप देख सकते हैं, क्वांटिटी शिफ्ट और बिल्ड दो ऑप्शन यहाँ पे आ चुके हैं। तो इसमें आपको अगर इस तरह से करना है कि शिफ्ट कितने हो रहे हैं और बिल्ड कितने का हो रहा है, आप इस तरह से अगर कुछ करना चाहते हैं आइटम तो वो आप Sale Invoice में इस तरह से दिखा सकते हैं। तो शो एक्चुअल क्वांटिटी का इफेक्ट ये पड़ने वाला है। उसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन दिखेगा शो रेट। रेट अगर इसको आप यस करते हैं और उसके बाद हम प्रीव्यू देख लेते हैं क्या फ़र्क पड़ेगा। अभी आपको यहाँ पे रेट का कॉलम शो नहीं हो रहा था, अभी यहाँ पे हो रहा है। उसके बाद हम फिर से वापस आ जाते हैं, नेक्स्ट सेटिंग देख लेते हैं। इसके बाद आपको दिखेगा शो बिल वाइज डिटेल। आप इसको यस करते हैं तो मैं आपको इसका भी इफेक्ट दिखा देता हूँ क्या पड़ता है। ये मैंने यस कर दिया, अब हम प्रीव्यू देख लेते हैं। तो आपके Sale Invoice के प्रिंट पे ये सारी चीज़ें छपेंगी। न्यू रेफरेंस नंबर, आपका रेफरेंस नंबर यानी इनवॉइस नंबर आपको यहाँ पे शो करेगा और उसकी वैल्यू, टोटल वैल्यू कितनी है इनवॉइस की, सात हज़ार अस्सी रुपये, तो आपको यहाँ पे इस तरह से दिखाने लग जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट सेटिंग है शो बैच डिटेल्स। आप अगर इसको यस करते हैं तो आपका बैच नंबर, बैच, बैच से रिलेटेड जो भी डिटेल होगी वो आपके इनवॉइस पे छप जाएगी। लेकिन मैंने इस इनवॉइस में कोई भी बैच नंबर यूज नहीं करा है तो उसका इस पे यस करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, इसलिए मेरे को प्रीव्यू करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसके बाद आता है शो गोडाउन नेम। तो आप इसको जैसे ही यस करेंगे उसके नीचे एक ऑप्शन है शो गोडाउन एड्रेस, ये इनेबल हो जाएगा, इसको भी आप यस कर सकते हैं। इसका क्या होगा कि अगर आपने गोडाउन का कोई नेम दे के रखा है, जैसे Delhi godown, Bombay godown, Maharashtra godown, या जो भी आपने अगर कुछ नाम दिया है तो वो नेम आ जाएगा और उसका एड्रेस नीचे आ जाएगा, तो वो आपके इनवॉइस पे प्रिंट हो जाएगा। क्योंकि मैं प्रीव्यू इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि मैंने यहाँ पे कोई भी गोडाउन नेम नहीं दिया हुआ है। इसके बाद आपको शो पार्ट नंबर ऑप्शन दिखेगा, अगर इसको यस करते हैं और इसका प्रीव्यू हम कर लेते हैं, जब प्रीव्यू करेंगे तो आप देखेंगे कि पार्ट नंबर हमको शो हो जाएगा। देखो पार्ट नंबर का एक कॉलम यहाँ से क्रिएट हो चुका है। अगर कोई पार्ट नंबर आपका कोई ऐसा आइटम है जिसमें आप पार्ट यूज करते हो तो वो आपको यहाँ पे डिस्प्ले होने लग जाएगा। तो, तो शो पार्ट ऑप्शन का आप ऐसे यूज कर सकते हैं। उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट सेटिंग पे। नेक्स्ट सेटिंग है यहाँ पे show additional description for stock item. इसका मैं बता देता हूँ, जैसे ही आप इसको यस करते हैं, प्रीव्यू करते हैं, उसके बाद आप देखेंगे कि डिस्क्रिप्शन आ जाएगी अपने आइटम की। देखो अभी यहाँ पे सोनी हेडफोन्स लिखा नहीं आ रहा था, लेकिन मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला था सोनी हेडफोन्स, तो वो आप अभी आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। इस तरह से ही नेक्स्ट सेटिंग है हमारी show additional description for ledger. Ledger का मतलब यहाँ टैक्स लेजर से है। जैसे ही मैं यस करता हूँ तो आपको दिखा देता हूँ, आप देखेंगे कि सेंट्रल जीएसटी के नीचे लोकल लिखा गया, तो मैंने लोकल ऐसे ही लिख दिया था एग्जांपल के लिए आपको दिखाने के लिए, और स्टेट जीएसटी के नीचे लोकल आ गया, यानी कि मैंने लोकल डिस्क्रिप्शन में डाला था, इसलिए जैसे ही मैंने वो ऑप्शन यस करा तो आपको यहाँ पे ये शो हो जाएगा। अगर आप ऐसा कुछ लिखना चाहते हैं नाइन परसेंट या आपको जो भी आप इससे रिलेटेड कुछ लिखेंगे तो वो आपका इनवॉइस पे प्रिंट हो जाएगा। तो इसके बाद हम नेक्स्ट सेटिंग देख लेते हैं। तो नेक्स्ट ऑप्शन है display name for stock item. इसमें आपको कुछ नहीं करना, नेम ओनली ही रहने देना है। उसके बाद शो नरेशन, जैसे ही आप शो नरेशन को यस करते हैं और प्रीव्यू करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी नरेशन यहाँ पे नीचे दिखने लग जाएगी। रिमार्क्स का ऑप्शन आएगा और उसके नीचे नरेशन दिखने लग जाएगी। तो नरेशन जो भी आप डालेंगे वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। कैसे होगी देखो, अभी मैंने क्या डाला है मैं आपको दिखा देता हूँ। नरेशन में मैंने सिर्फ नरेशन लिखा है, इसलिए आपको वहाँ पे नरेशन आ रहा था लिखा हुआ। ठीक है जी, अब हम फिर से चलते हैं सेटिंग पे, कॉन्फ़िगरेशन पे। अब आ जाओ, ये आपकी वाउचर डिटेल सारी हो गई। अब आ गई स्टेचुरी डिटेल। इसमें आपको क्या यस करना है, किस चीज़ से क्या फ़र्क पड़ेगा वो हम देख लेते हैं। तो स्टेचुरी डिटेल में पहला ऑप्शन है show rate of duty for stock item. तो यहाँ पे ड्यूटी का रेट आपको दिख जाएगा स्टॉक आइटम के लिए अगर आप इसको यस करेंगे तो। उसके बाद आप show item wise GST detail, आप अगर इसको यस करते हैं तो मैं प्रीव्यू करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे दो कॉलम क्रिएट हो जाएंगे रेट के नाम से, एक इधर एक इधर। आपका जो भी रेट होगा, मैंने 9% का ये आइटम है इसलिए मेरा 9% यहाँ पे क्रिएट करके दिखा रहा है। अगर आपका कोई और रेट होगा तो वो आपको यहाँ पे दिखाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे सेंट्रल जीएसटी, स्टेट जीएसटी, उसके नीचे दो कॉलम आ जाएंगे, एक रेट का एक अमाउंट का, और इस तरह से आपको दिखने लग जाएगा। तो अभी देख सकते हैं आप काफ़ी अच्छा इनवॉइस यहाँ पे हो गया है और इसको प्रोफेशनल अभी बनाते हैं, आप वीडियो में बने रहिए एंड तक। तो अभी और देख लेते हैं, इसके बाद हम वापस आ जाते हैं। इसको यस करते हैं नीचे वाले show GST rate in percentage, इसको यस करते हैं तो इसका अलग इफेक्ट पड़ेगा। वो क्या पड़ेगा मैं अभी दिखा देता हूँ। इसको यस करते हैं, प्रीव्यू देख लेते हैं। अब आप देखेंगे कि एक कॉलम जनरेट होगा। देखो जीएसटी रेट का सिर्फ एक कॉलम यहाँ पे जनरेट हुआ है और उसमें दिखा रहा है कि आपका आइटम किस रेट का है, यानी कि मेरा 18% का था तो 18% यहाँ पे दिखाएगा। अगर कोई आप दूसरा आइटम यहाँ पे डालते हैं और वो 12% का है तो यहाँ पे उस आइटम के लिए 12% दिखा देगा। यहाँ पे दूसरा कॉलम जनरेट नहीं होगा, नीचे 18 के नीचे 12 लिखा आ जाएगा। तो इस तरह से ये काम करता है, तो आप इसको यस कर सकते हैं। इसके बाद आता है शो एच एस एन और सैक, इसको यस करेंगे तो मैं आपको दिखा देता हूँ एच एस एन नंबर आपको, या आपका एच एस एन नंबर या एस ए सी नंबर है वो आपको डिस्प्ले हो जाएगा इनवॉइस पे। कैसे वो देख लेते हैं। आप देखेंगे एक कॉलम यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा एच एस एन और सैक के नाम से, और जो भी आपका एच एस एन होगा वो नीचे डिस्प्ले होने लग जाएगा। अब आ जाओ नेक्स्ट सेटिंग पे। उसके बाद है शो जीएसटी एनालिसिस। जैसे ही आप इसको यस करेंगे तो एक नीचे का ऑप्शन भी आपको इनेबल हो जाएगा और आप इसको भी यस कर लेना। उसके बाद आप प्रीव्यू देखेंगे तो प्रीव्यू में आपको एक नीचे इस तरह से जीएसटी की डिटेल आपको दिख जाएगी। टैक्सेबल कितना है, सेंट्रल जीएसटी और स्टेट जीएसटी कितना है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे डिस्प्ले होने लग जाएंगी। तो ये काफ़ी अच्छा लगता है, आप इसको भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद हम नेक्स्ट सेटिंग देख लेते हैं, शो एलयूटी बॉन्ड डिटेल। आप इसको यस करेंगे तो आपको यहाँ पे एलयूटी बॉन्ड की डिटेल शो हो जाएगी, लेकिन मैंने इस इनवॉइस में ऐसा कुछ करके नहीं रखा है तो मैं एलयूटी से रिलेटेड कोई डिटेल आपको यहाँ पे शो नहीं करा सकता, इसलिए मैं यस करूँ या नो इससे कुछ फ़र्क इसमें नहीं पड़ता। अगर आपने एलयूटी की डिटेल डाल के रखी है तो आप इसको जैसे यस करेंगे तो एलयूटी से रिलेटेड डिटेल आपके इनवॉइस पे प्रिंट हो जाएगी। वो वैसे भी एक्सपोर्ट के लिए मेनली यूज होता है, तो आप इस ऑप्शन को उसके लिए यूज कर सकते हैं। उसके बाद show tax invoice in base currency, तो आप इसको यस करके रख सकते हैं, बेस करेंसी में आपका इनवॉइस दिखेगा। Show tax amount for export invoice, तो टैक्स अमाउंट एक्सपोर्ट इनवॉइस में कितना टैक्स लगा है उसके लिए है, आप इसको भी यस कर सकते हैं। उसके बाद आ जाते हैं हेडर इंफॉर्मेशन, आपको ये ऑप्शन दिखेगा हेडर इंफॉर्मेशन। इसमें टाइटल, टाइटल पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे टाइटल डाल सकते हैं। टाइटल क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मैंने टाइटल टैक्स इनवॉइस डाल दिया और, और सब टाइटल में मैं यहाँ पे सेल डाल देता हूँ। अब आपको दिखा देता हूँ प्रीव्यू करके इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा। इनवॉइस के टॉप पे आप देखेंगे टैक्स इनवॉइस मेरा टाइटल हो गया और सेल मेरा सब टाइटल हो गया। तो इस तरह से अगर आप जो भी नाम वहाँ पे डालेंगे तो वो आपके यहाँ पे छप के आ जाएंगे। तो इसका इफेक्ट यहाँ पे ये था। उसके बाद हम नेक्स्ट सेटिंग देखेंगे। तो दोस्तों नेक्स्ट है टाइटल फॉर ऑप्शनल वाउचर। तो आप यहाँ पे मैंने परफॉर्मा इनवॉइस लिखा है, यहाँ पे भी आप कोई नाम इस तरह से दे सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट सेटिंग पे आ जाते हैं कंपनी डिटेल्स। कंपनी डिटेल्स में आपको मैं बता देता हूँ, शो कंपनी नेम को यस रखेंगे, कंपनी नेम आपका दिखना चाहिए उसको यस रखेंगे। शो कंपनी एड्रेस तो वो भी दिखना चाहिए, उसको भी आप यस रखेंगे। और नेक्स्ट ऑप्शन आता है शो बैंक डिटेल। तो जैसे ही आप इसको यस करेंगे उसके बाद आप देखेंगे नीचे वाले ऑप्शन इनेबल हो जाएंगे। बैंक नेम, बैंक नेम आपको यहाँ से सिलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे कि मैंने स्टेट बैंक यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको शो अकाउंट होल्डर नेम आपको यस कर लेना है। और अब प्रीव्यू करके देख लेते हैं कि बैंक डिटेल आपकी कहाँ पे प्रिंट होने वाली है। तो आप देखेंगे, मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ, टोटल वैल्यू के नीचे आपको कंपनी बैंक डिटेल के नाम से ऑप्शन आ जाएगा। इसमें account holder name, bank name, account number और ब्रांच और आईएफएससी कोड आपको इस तरह से प्रिंट हो जाएगा आपके इनवॉइस पे। तो अभी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा इनवॉइस यहाँ पे लग रहा है। इसके बाद सेटिंग आती है show PAN income tax number. तो दोस्तों अगर आप इसको यस करते हैं तो आपका पैन नंबर आपके इनवॉइस पे डिस्प्ले हो जाएगा। और शो जीएसटी नंबर इसको यस रखना, क्योंकि इससे जीएसटी नंबर आपका इनवॉइस पे दिखेगा। इसके बाद नेक्स्ट सेटिंग आ जाती है party detail. Show contact detail को यस कर लेना। आपने जो भी कॉन्टैक्ट डिटेल डाल के रखा होगा पार्टी का वो यहाँ पे शो हो जाएगा। अगर नहीं डाल के रखा तो इसका कुछ भी इफेक्ट इनवॉइस पे नहीं पड़ने वाला। इसके बाद show name and address from party master, इसको आप नो ही रहने दें। डिस्प्ले नेम फॉर पार्टीज, इसको नेम ओनली रहने देंगे। Show buyers tax registration number, अगर बायर का टैक्स रजिस्ट्रेशन नंबर शो करना है इनवॉइस पे तो आप इसको यस कर सकते हैं। इसके बाद है show PAN number, income tax number, अगर आप इसको भी यस करेंगे तो पार्टी का पैन नंबर इनवॉइस पे डिस्प्ले होगा। इसके बाद शो बायर्स जीएसटी नंबर, इसको यस रहने देंगे। इसके बाद हम नीचे आ जाते हैं show state name and state code, तो ये भी यस रख लें। इससे क्या इफेक्ट पड़ेगा वो मैं प्रीव्यू करके आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। State name and state code, आप देखेंगे स्टेट नेम और उसके बाद स्टेट कोड आ रहा है यहाँ पे। स्टेट नेम दिल्ली और कोड है उसका जीरो सेवन। तो इस तरह से ये काम करता है। इसके बाद हम आ जाते हैं नेक्स्ट सेटिंग पे। इसके बाद शो प्लेस ऑफ सप्लाई, अगर प्लेस ऑफ सप्लाई को यस करेंगे तो आपको मैं प्रीव्यू दिखा देता हूँ। प्लेस ऑफ सप्लाई किस स्टेट में हो रही है उस स्टेट का नाम आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। प्लेस ऑफ सप्लाई में आप देख सकते हैं यहाँ पे दिल्ली डिस्प्ले हो चुका है। अब इसके बाद है शो कंसाइनी डिटेल्स, तो ये यस है। कंसाइनी डिटेल का क्या ऑप्शन है, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है, इसको मैं बता देता हूँ आपको। इसको यस करेंगे और प्रीव्यू पे चले जाएंगे। अब आप देखेंगे कंसाइनी डिटेल से मतलब होता है ये वाली डिटेल जहाँ पे शिप हो रहा है माल, ये आपकी कंसाइनी डिटेल शो होने लग जाएगी। ये वाला बॉक्स अगर आप उस ऑप्शन को यस करेंगे तो ये वाला बॉक्स सारा आपको दिखेगा। अगर उस ऑप्शन को नो कर लेंगे तो ये वाला बॉक्स नहीं दिखेगा, बस एक बॉक्स ये दिखेगा और आपको ये वाला एड्रेस दिखेगा, तो आप उसको यस कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट सेटिंग है शो बायर सीएसटी रजिस्ट्रेशन, तो आप इसको यस करेंगे तो उसका सीएसटी रजिस्ट्रेशन दिखेगा। अब आ जाते हैं ऑर्डर एंड डिस्पैच डिटेल में। शो रेफरेंस नंबर करेंगे तो शो रेफरेंस नंबर में रेफरेंस नंबर शो हो जाएगा। रेफरेंस नंबर एंड डेट आपको यहाँ पे एक कॉलम यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा और उसमें रेफरेंस नंबर और उसकी डेट यहाँ पे डिस्प्ले होने लग जाएगी। इसके बाद है ऑर्डर डिटेल, इसको यस करेंगे तो ऑर्डर से रिलेटेड डिटेल आपके इनवॉइस पे शो हो जाएगी। Dispatch detail, payment term of delivery detail, तो यहाँ पे पेमेंट टर्म की डिटेल आपको इनवॉइस पे शो हो जाएगी। वो नॉर्मल है इसलिए मैं आपको प्रीव्यू करके टाइम ज़्यादा नहीं लगाऊंगा। उसके बाद आता है शो एक्सपोर्ट डिटेल। अगर आप एक्सपोर्ट का इनवॉइस बनाएंगे तो ही इसको यस करेंगे और एक्सपोर्ट से रिलेटेड बीएल नंबर जो भी आप डालेंगे वो आपको वहाँ पे दिख जाएगा आपके इनवॉइस पे। उसके बाद आ जाता है फुटर इन्फॉर्मेशन। आप इसको शो डिक्लेरेशन में यस रख लेंगे क्योंकि जो भी आप डिक्लेरेशन डालते हैं इनवॉइस में वो आपकी इनवॉइस पे शो होती है। डिक्लेरेशन क्या होती है मैं आपको प्रीव्यू करके दिखा देता हूँ। तो आपको इस तरह से डिक्लेरेशन नीचे लिखी आ जाएगी और आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं, अगर कुछ और लिखना चाहते हैं तो वो भी लिख सकते हैं। वो कहाँ से लिखेंगे, कैसे लिखेंगे वो सॉरी मैं इस वीडियो में नहीं बता सकता क्योंकि वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगी। अगर आप वीडियो चाहते हैं इसके ऊपर तो आप मेरे को कमेंट ज़रूर कर दें। चलो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट सेटिंग में। जनरेटेड बाई, तो एक लाइन लिखी आती है इनवॉइस के नीचे, this is a computer generated invoice. तो इस तरह से आपके इनवॉइस के जस्ट नीचे बॉटम में लिखा आएगा, ये काफ़ी अच्छा लगता है। तो अगर आप और भी कुछ लिखना चाहते हैं तो इसको यहाँ से चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आपको दिखेगा जुरिक्शन का। इससे क्या होगा, मैं इसको एंटर करता हूँ और यहाँ पे अगर मैं अपनी स्टेट का नेम डाल देता हूँ तो आप देखेंगे कि मेरे इनवॉइस पे नीचे वो नेम छपा आएगा। कैसे आएगा वो मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ।
सब्जेक्ट टू दिल्ली जुरिस्डिक्शन, आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से लिखा आ गया है। अगर आप यहाँ पे दिल्ली की जगह कुछ और डालेंगे तो वो यहाँ पे इस तरह से लिखा आ जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका show prepare by and verify by. अगर आप इसको यस करते हैं तो आपके इनवॉइस पे ये ऑप्शन दिखेगा कि प्रिपेयर किसने करा है और वेरीफाई किसने करा है, उसका ऑप्शन आ जाएगा। तो आप उसको शो प्रिपेयर और वेरीफाई का ऑप्शन को यूज कर सकते हैं। उसके बाद प्रिंट फॉर्मेट में आपको नीट मोड ही रहने देना है, इसको कुछ नहीं छेड़ना। printer आपको यहाँ से सिलेक्ट printer करना होता है कि आप printer कौन सा चूज करेंगे। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पे printer सिलेक्ट कर लेंगे और अगर आप माइक्रोसॉफ्ट पीडीएफ सिलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पे डिजिटल सिग्नेचर का भी ऑप्शन दिख जाएगा। तो आप यहाँ से डिजिटल सिग्नेचर का नाम सिलेक्ट करके इसको एंटर कर देंगे और आस्क बिफोर साइनिंग, यानी साइन से पहले आप से पूछे टैली के साइन करना चाहते हो कि नहीं। अगर इस ऑप्शन को यस करना चाहते हैं तो यस कर देंगे। उसके बाद format of signature, only text या टेक्स्ट इमेज, इसमें से जो भी आप सिलेक्ट करेंगे वो हो जाएगा और इसके बाद इसको एंटर कर देंगे और उसके बाद इसको ओके कर देना है। उसके बाद आपको पेपर टाइप में प्लेन पेपर ही सिलेक्ट करके रखना है। नंबर ऑफ कॉपी, इसको आप ध्यान से देख लें। नंबर ऑफ कॉपी आपको क्या करनी है वो आप इस पर एंटर करेंगे। नंबर ऑफ कॉपी आपको कितनी चाहिए वो आप यहाँ पे टाइप कर देंगे और उसके बाद इसको एंटर कर देंगे। इसके बाद टाइप ऑफ कॉपी में ऑल सिलेक्ट कर लेना। अगर आपको सिंगल कोई कॉपी प्रिंट निकालनी, जैसे ओरिजिनल कॉपी का ही आपको, जैसे ओरिजिनल कॉपी की ज़रूरत है आपको, तो ओरिजिनल कॉपी, एक्स्ट्रा कॉपी या फिर ट्रिप्लिकेट कॉपी जो भी आप निकालना चाहते हैं, सिंगल कॉपी भी यहाँ से सिलेक्ट करके निकाल सकते हैं। उसके बाद इसको आगे बढ़ जाएंगे। इसके बाद प्रिंट ट्रांसपोर्ट कॉपी में यस रहने दें, ट्रांसपोर्ट कॉपी आपकी प्रिंट होनी चाहिए। Number of start from first page, इसको फर्स्ट ही रहने दें। पेज रेंज में ऑल रहने दें। इसके बाद आ जाती है height of normal invoice. Height का क्या मतलब होता है मैं आपको प्रीव्यू करके दिखा देता हूँ। मैंने अभी बारह करी हुई है। हाइट होती है इस तरह से वर्टिकल में, आप देख सकते हैं इस तरह से मैं माउस को ऊपर नीचे कर रहा हूँ, ये वाली हाइट होती है। जैसे मैंने अभी यहाँ पे एक हेडफोन डाला है, अगर मैं यहाँ पे चार पांच आइटम डालूंगा तो हो सकता है कि मेरी ये आइटम इस पेज पे ना आए तो नेक्स्ट पेज पे चले जाएंगे। नेक्स्ट पेज का मतलब है एक इनवॉइस दो पेज पे जाके बनेगी। एक ही पेज पे अपने इनवॉइस को प्रिंट करने के लिए आप इस हाइट को बढ़ा सकते हैं। कैसे बढ़ाएंगे, इसको सिलेक्ट करेंगे और एंटर करेंगे। अब आप यहाँ पे घटा बढ़ा सकते हैं टाइप करके। आप यहाँ पे बारह की जगह तेरह या फिर ग्यारह इस तरह से कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं बारह ही रहने देता हूँ और एंटर कर देता हूँ। आप इस तरह से इसको चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आता है हाइट ऑफ सिंपल इनवॉइस, इसको भी आप सेम ही रहने देंगे, जितनी ये है सेम दोनों को यहाँ पे रहने देंगे। इसके बाद आ जाती है विड्थ ऑफ नॉर्मल इनवॉइस। तो विड्थ कैसे काम करती है इसको मैं आपको बता देता हूँ, आपको मैं प्रीव्यू दिखा देता हूँ।
आप देख सकते हैं इस तरफ ज़्यादा गैप है और इस तरफ लेफ्ट साइड में कम गैप है। अब मैं आपको यहाँ पे इसको चेंज करके दिखा देता हूँ। जैसे अभी ये आठ है, अगर मैं इसको दस कर देता हूँ और नीचे वाली को भी सेम कर देता हूँ दस, और प्रीव्यू करते हैं। अब आप देखेंगे कि दोनों साइड में मार्जिन अभी यहाँ पे कम हो गया है और इनवॉइस भी छोटी हो चुकी है। तो ये इस तरह से काम करती है। इसके बाद आपको दिखेगा top margin of normal invoice, top margin of simple invoice, left margin of normal invoice, left margin of simple invoice. इन चारों का क्या वर्क है वो मैं आपको बता देता हूँ। अभी देखो 25, अभी आप देखो point twenty five, point twenty five, point fifty, इस तरह से मैंने करके रखा है। देखो टॉप मार्जिन में ये है कि ऊपर कितना स्पेस छूट जाना चाहिए। अगर मैं उस स्पेस को पॉइंट ट्वेंटी फाइव है उसको मैं अगर वन कर देता हूँ तो ये इनवॉइस नीचे आ जाएगा और टैक्स इनवॉइस यहाँ की जगह यहाँ पे लिखा रहेगा और ऊपर का पेज खाली हो जाएगा। इस तरह से काम करता है। और लेफ्ट मार्जिन का मतलब ये होता है कि लेफ्ट की जगह जो स्पेस आपको दिख रहा है ये स्पेस और बढ़ जाएगा अगर मैं उस स्पेस को वन कर दूंगा या टू कर दूंगा, और पॉइंट फिफ्टी से थोड़ा और कम कर दूंगा पॉइंट ट्वेंटी फाइव, तो ये मार्जिन और कम हो जाएगा। तो वो इस तरह से काम करता है, उसको आप यूज करेंगे तो आपको पता लग जाएगा। तो दोस्तों आपको इस तरह से ये सेटिंग तो आपको समझ में आ गई होगी। तो अब बारी है दूसरी सेटिंग की, तो उसके लिए हम चले जाते हैं अपने इनवॉइस पे और आपको वापस इनवॉइस पे आ जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा प्रिंट का, इसकी शॉर्टकट की है ऑल्ट पी। उसके बाद आपको यहाँ पे भी कॉन्फ़िगरेशन का ऑप्शन दिखेगा, उस पर चले जाना और शो मोर कर लेना। प्रिंट फॉर्मेट में नीट मोड ही रहने देना। printer में आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है कौन सा printer है आपके पास। उसके बाद पेपर टाइप में बता चुका हूँ plain paper, set preview as a default, इसको यस करके रख सकते हैं। इसके बाद सबसे ज़रूरी सेटिंग है ये set number of copy for printing invoice, आप इस पे चले जाएंगे। अब आप देख सकते हैं number of copy of sale invoice, यहाँ पे एक बार जो सेट कर देंगे तो आपको जितनी भी कॉपी आपको यहाँ पे चाहिए, जैसे आपको चार कॉपी चाहिए, ओरिजिनल, डुप्लीकेट, ट्रिप्लीकेट और एक्स्ट्रा, तो आपको यहाँ पे जैसे ही चार करेंगे तो ये सारी कॉपी आपकी प्रिंट हुआ करेंगी। ऐसे ही number of copy debit note, debit note में कितनी कॉपी चाहिए तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। ऐसे ही सेल्स ऑर्डर आपको कितने चाहिए, एक कॉपी चाहिए हमेशा या दो कॉपी, तो इस तरह से आपको यहाँ पे ये सिलेक्ट करके रखने हैं। तो आप इसको पढ़ के सिलेक्ट कर लेना। जितना आप यहाँ पे सिलेक्ट कर दोगे तो हर बार बाय डिफ़ॉल्ट उतनी ही कॉपी आपकी बार बार निकलेंगी, आपको बार बार सेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको कंट्रोल ए करके आगे बढ़ जाते हैं।
ये, ये ऑप्शन है यहाँ पे print country name with address. अगर आप इसको यस करते हैं तो आपके इनवॉइस पे एड्रेस के साथ आपकी कंट्री का नाम आ जाएगा। इसके बाद है टॉप मार्जिन ऑफ रिपोर्ट, इसमें कुछ नहीं है, वही टॉप का मार्जिन घटा बढ़ा सकते हैं। इसके बाद ऑप्शन आता है show date and time of voucher printing. जैसे ही आप इसको यस करते हैं तो नीचे वाला ऑप्शन इसके अपने आप अपने आप इनेबल हो जाएगा। और वो कैसे काम करता है तो मैं बता देता हूँ। ये ऑप्शन है show date and time on all page of voucher. जैसे आप इसको भी यस करेंगे और प्रीव्यू करते हैं तो आप देखेंगे प्रीव्यू में आपके डेट और टाइम इनवॉइस के ऊपर प्रिंट हो जाएंगे। प्रिंटेड ऑन डेट ये आ जाएगी और उसका टाइम आ जाएगा जब भी आप प्रिंट लेंगे। अगर आप ऐसा करना चाहते हैं तो ऐसा भी कर सकते हैं। और ये हर पेज पे आएगा, जितने भी पेज आप निकालेंगे। जैसे कि मैंने अभी यहाँ पे दो पेज निकाले हैं, देखो डुप्लीकेट फॉर ट्रांसपोर्टर, ये इस तरह से हर एक पेज पे शो हो जाएगा। यहाँ पे आप कंपनी लोगो यस करेंगे और कंपनी का लोगो प्रिंट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं बता सकता क्योंकि ये काफ़ी लेंथी वीडियो हो जाएगी। तो अगर आपको लोगो के बारे में जानना है तो आपको मेरे को कमेंट करना होगा, मैं वहाँ पे आपको नई वीडियो बना के दे दूंगा। सो कंपनी नेम इसको यस रखेंगे, ये बाकी सारी चीज़ें वही हैं, बाकी आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना, कंट्रोल ए करके आगे बढ़ जाना। अब हम प्रिंट लेके देख लेते हैं जितनी भी चीज़ें हमने करी। उसके बाद हम यहाँ पे प्रीव्यू कर लेते हैं कि हमारा प्रिंट क्या आएगा। तो एक काफ़ी अच्छा इनवॉइस यहाँ पे लग रहा है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे डाली नहीं थी, तो यहाँ पे कुछ कॉलम ब्लैंक आ रहे हैं। तो देखिए इस तरह से आपका ये इनवॉइस बनने वाला है। आप इस तरह से इसमें सेटिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है और अगर आपके काम की थी तो प्लीज़ लाइक कर देना, और अगर आप अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो उस पर भी उंगली मार दो यार। तो मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखें।